राधे राधे तो मेरे दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट गैरी तो चलिए आज का व्लोग हम शुरू करते हैं आज कहा गूमने चलें दोस्तों आप समझी गएंगे टाइटल देखे गाईज आज हम जा रहे हैं वरिंदावन बिहारी जी के दर्शन करने जी हाँ आज हम जाएंगे ठाकुर जी के दर्शन करने में टेंपल है गाईज बिहारी जी का वरिंदावन में गाईज आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट से भी जा सकते हैं चाहे तो 140 किलोमेटर आपको पड़ेगा अगर अपने वीकल से आप जाते हैं गाईज यह हमने लिया है प्रज भूमी यहाँ पे एक होटेल और यहाँ पे हमें गाईज हमने दो रूम यहाँ पे रेंट करें हैं चेक आउट यहाँ पे है 12 in the noon very next day और यहाँ पे गाईज आपको 1200 with AC और 1000 रूपीज without AC रूम हमने जो हैं दो यहाँ पे ले लिए नीट अन क्लीन गाईज रूम है नियरस तू मंदिर गाईज याद रखे गाईज जब भी आप जाएं कोशिश करिए मंदिर इसके पास ही आप जो है रूम लीजिए क्योंकि गाईज टेंपल जो है वो क्लोस हो जाता है at 12 और सारे टेंपल्स ही क्लोस हो जाते हैं तो आप नहीं कर पाएंगे इसके तो दूस्तों यहां से हम जा रहे हैं गाईज मंदिर कोशिश करिएगा सिक्स एम गाईज अर्ली मॉर्निंग निकल लीजिए गाईज आट बजे सारे ओपन हो जाते हैं गाईज यह देख रहे हैं प्रिजवासी यह फेमस अगर आपको पीड़े सब्सक्राइब करेंगे और फॉलो करने के बाद करीबन आपको 500 यहां से मीटर्स जो है वाक करनी होगी अंदर की तरफ खाने में ज़्यादा चीज़ें यहां पे आपको नहीं लुबाएंगी फिकिस यहां पे लसन और अतरक जो है वो सर्फ नहीं होता है खाने में तो आप खमंड का सकते हैं कचोडी यहां का सकते हैं आप आलू की भाजी पूरी के साथ खा सकते हैं ज़्यादा एक्सपेक्ट अगर आपको खूले दर्शन करने हैं अगर आप चाहते हैं पड़ेजी से कहके आपको माला पेहनानी है ताकुर जी को आप देख सकते हैं कुछ व्यू डेकॉरेशन हम गए थे हम आवस्या के दिन और यहां पे कुछ इस तरह जो है लुबावनी डेकॉरेशन हो रखी है कि देख सकते हैं दर्शन यहां पर इसकौंड टैंपल भी है और फॉर्टनर्स की भी इतनी ही प्रतिवा है जैसे हम इंडियंस की है वोट से भावन यहां पर इवेलेबल हैं गाई वो भी आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं आश्रम आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं जरूरी नहीं आपको होटेली लेना है धरमशाला वगेरा में भी यहां रह सकते हैं बहुत ही अफॉर्डेबल वो पड़ता है और जितना नियरेस्ट है गाईज उतना ज्यादा फन आप कर पाएंगे यहां परीक्रिमा भी होती है गाईज 12 किलोमीटर्स की मतब एक राउंड लेना होता है वरिंदावन के आसपास की एरिया का अब वो आपकी शरत है गाईज चाहे तो आप एरिक्षा से भी ले सकते हैं या फिर आप पैदल यातरा करकर भी ले सकते हैं तो बहुत से आश्रम गाईज अवेलेबल हैं कुछ काना जी के सारे वस्त्र यहां पे और अगर आपको एक जूला लेना है, मंदर स्थाफित करना है, सारी चीज़े यहां पे आपको गईज अवेलेबल होंगी ठाकोटी से रिलेटेड गाईज सभी भक्ति बाहा में लीन आप देख सकते हैं इनको भी कुछ मैं नाप के सार्व में जूदेगन से थीयदेग कुछ मिए लाय में नाप किम लीन आप एनको भी खूा कर दो आपा बाहारी कुछ तो गैस हम ब्लॉक कर रहे हैं और हम यहां पर सोडा ना पिए हैं करने का जूस ना पिए हैं यह हमें एक बुक मिल गई है यहां पर अज़िए और खाय के जिए आए हिर दोजिए आए हो इस ना अधिए हैं तो बंगी मैं आधि इस यह हम ने कर लिया थे दर्शन अब हम कर रहे थे रेटान यहां पर गाइस शुगर के इन जूज जरूर भी हैंगे थोड़ी अलर्जी के लिए गाइस मौसम अच्छा है डेली से आप गाइस अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आते हैं तो कहीं लोग आपको गएंगे मतुरा जंक्शन पर ही आप ले लीज पर कर सकते हैं 140 किलोमेटर टू अनवाफ आर से थ्री आर्स की जर्णी आपकी रहती अप्रॉक्सिमेटली और गाइस यहां पर और भी कुछ टेंपल हैं गाइस आप कर सकते हैं विजट यहां पर प्रेम मंदिर जीहां गाइस बहुत ही बहुत ही सुन्दर और देखने आता रहेगा तब तक के लिए गिल्स ट्रावल एंड फूड शाइनिंग ओफ टेक केर